तो है गाईज वाट्स आप रात चुका है फिर से एक नया कमाल का फीचर जो कि आज की इस वीडियो में बताने वाला और ये फीचर गाईज काफी यूसफूर होने वाला है आप लोग के लिए तो गाईज वीडियो को एंड ज़रू से देखना तो यह चैनल पर नया तो यह सब्सक्राइब ज़रू से कर लेना बैल ऐकन प्रेस कर लेना क्योंकि यहाँ पर ऐसे ही टेक रिलिटेट वीडियो में लाता रहता हूं तो हैलो गाईज मैं हूँ आदित्य आप देख रहाए इतना एट्यूटिप चैनल चेले वीडियो स्टार्ट करते हैं फ्री पेटियम कैस अर्ण करने के लिए डाउनलोड करें फूरफन एप डाउनलोड लिंक डिस्क्रिप्शन में है डाउनलोड करते ही साइन अब बोनस पर पाएं 50 रूपीज पेटियम तो आप लेगो तो पता ही कि वाट्सप टाइम-टू-टाइम अपने यूसर के लिए काफी कमाल की फीचर्स लाता रहता है जिससे कि हम लोग जो वाट्सप यूज़ करते हैं हम लोग के लिए काफी आसानी हो कोई भी चीज़ को यूज़ करने के लिए एंड चोटी-छी improvement करता रहता है तो आज गाज जो feature whatsapp पर new add गाई गाई चली मैं आप लोगो अपने screen पर दिखा देता हूँ अपने वाले whatsapp पर इसको लेके जाके दिखाता हूँ तो देख सकता हूँ यहाँ पर मैं अपने three dots पर click करता हूँ अपने settings में जाता हूँ तो यहाँ पर देख सकता हूँ मेरा profile दिख रहा है and side में guys एक छोटा सा icon आप लोगो को देखने को मिल रहा है यह एक icon guys आप लोगो के whatsapp पे नहीं देखने को मिलेगा चली इस पर click कर लेते हैं यही है guys new feature देख सकते हैं एक QR code का option आ चुका है और उपर भी एक scan का है and एक my code है यह दोनों code है यह जो code guys आप लोगो को देखने को मिल रहा है guys यह जो code है इसका आप लोग काफी तरीके से use कर सकते हूँ जैसे आप लोगो कोई store है यहाँ पर इस code का लोग यूज़ करते हैं कि हाँ चिपका देते हैं उसको printer निकलवा के जो भी उसको scan करता है उसको जो है number direct से मिल जाता है देने का ज़रोत नहीं पड़ता है कुछ इस तरीके से यह जो है guys एक special link create हो जाता है ठीक है तो यहाँ पर इस code का यूज़ आप लोग अपने हिसाब से जहां भी आप लोग को useful हो वहाँ कर सकते हो यह पहले नहीं था पहले हम लोगो को number देना परता था सामने वाला फिर उसको save करता था बट अब क्या करना है यहाँ पर scan वाला option दे रहा है तो जब सारे को यह feature मिल जाएगा तो क्या करना होगा जैसे आप हो and मैंने बोला कि मेरा number save कर लो तो क्या करूंगा मैं आपको अपना code send कर दूंगा या फिर अपना phone दे दूंगा या दिखा दूंगा and आप लोग अपने जो को यहाँ पर scan व कहीं भी आप लोग share कर सकते हो जैसे कि देख सको मैंने यहाँ पर WhatsApp पे share कर दिया है यहाँ पर नीचे देख सकते एक link भी आ चुका गया इस वह link भी बहुत ही सही है कि किसी को आपको number नहीं भेजना होगा लेकि जैसे link भेज जोगा link पे जैसे वह click करेगा उस पर वहाँ प यहाँ पर code को reset भी कर सकते हो ताकि पूराना वाला code को use करके अगर कोई आप लोग के तक पहुंचना जाए आप लोग को message करना ची तो वह नहीं हो सकते है यहाँ पर आप लोग अभी scan कर रहे होगे तो आप लोग को यहाँ पर यहाँ आने वाले क्योंकि यहाँ पर मैं इस QR code and invite link will no longer work. जो reset पर जैसे click करेंगे तो देख सकते हो यहाँ पर यह हट चुका है QR code and यह फिट से दूसरा new generate हो चुका है अप लोग का जो link था जो link भी create हो जा रहा था वो भी new link create हो जाएगा. अब आप लोग को बताता हूं कि इसको आप लोग कैसे अपने WhatsApp पे add कर सकते हो मैं three dots पे click करता हूं उसका settings पे click करता हूं उसका नीचे help का option उस पर जाने के बाद app info पर जाता हूं तो यहाँ पर देख सकतो guys मेरे WhatsApp का version है वो है 2.20.171 तो guys अगर आप लोग का यह version है तो आप लोग को भी यह feature मिल जाएगा वैसे अभी सारे Vita testers को यह वाला feature मिल रहा है सारे को normally तो नहीं मिला है बट फिर भी आप लोग जाके WhatsApp को update करो और देखो आप लोग का यह वाला version आ रहा है कि ने अगर यह वाला version आ गया इसमें update अगर हो गया तो आप लोग को भी यह वाला feature मिल जाएगा QR code का जो की काफी easy to use है guys और आप लोग कहीं भी अपने हिसाप आप भी message कर सकते हैं मैं वहाँ पर भी सारे को एका reply दे देता हूँ then मिलते हैं अपने next video guys तब ते के लिए take care and bye bye